टेक्निकल अस्ट को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाएं और हमारे वीडियो की लेटेस जानकारी पाएं यूटुब भारत में अनने साहस और वीर्टा की कई मिसाले हैं लेकिन जब हम बात करते हैं सैनिको की तो हमारा सीना चोड़ा हो जाता है भारतिय सैनिको ने अपनी ताकत का परिचाय पाकिस्तान को कई बार करा है और शायद वह अब इस बात को जान चुके हैं कि भारत के सैनिको से जीतना नामोंकिन है खैर केवल पाकिस्तानी ऐसा देश नहीं है जिसने हार का स्वाद चखाया इसके अलावा भी कई ऐसे देश हैं जहां भारतिय सैनिको ने अपनी सेवाएं दी है सोतंतरता से भी पहले भारतिय सैनिको ने कई महतोपून युद्ध लड़े हैं चाहे वो पर्थम विश्योध ही क्यों ना हो इसके बाद दुट्य विश्योध फिर मिस्र, बर्मा, मलय, हांकांग, कूरिया, जापान, येरो, फिलिस्तिन या इसराइल के हाइफा शहर का युद्धी क्यों ना हो जिसने सेना और उनकी रेजिमेंट ने दुश्मनों को घुटनों पला दिया इस कड़ी में आज हम आपको कुमाओं रेजिमेंट के बार में बताने वाले है, जो अपनी निदर्ता और बहुदरी के लिए प्रसिद है इस रेजिमेंट की स्थापना करीबं 200 साल पहले हो जोकी थी भारतिय सेना की कुमाओं रेजिमेंट की बुनियाद बिटिस काल के दोरान अठारविश हतापती में पड़ी ये वो समय था जब भारत में अंग्रीजों ने अपने पाउं जमा रखे थे और कुमाओं पर हमला कर लिया था इस तरह एक बिटिस निवासी सर हैंडरी रेसल को 19 वी हैदराबाद रेजिमेंट बनाने का श्रे दिया जाता है कुमाओं रेजिमेंट की जने हैदराबाद से जुड़ी हैं हाला कि इनका हित्यास 1788 इश्वी से बत और हैदराबाद के नवाब सलवत खां की रेजिमेंट से शुड़ू होता है माना जाता है कि सन 1794 में इस रेजिमेंट का नाम रेमेंट को और था करीब 20 साल तक कुमाओं रेजिमेंट हैदराबाद रेजिमेंट का हिस्सा थी बना दिया गया हाला कि 27 अक्टूबर 1945 को इस रेजिमेंट के नाम पूरी तरह से बदल कर कुमाओं रेजिमेंट कर दिया गया जो कुमाओं रेजिमेंट की बहादूरी और जज़बे को दर्शाता है भारत के आजादी से पहले कुमाओं रेजिमेंट के जवानों ने कई एहम मौकों पर कुर्बानिया दी कुमाओं रेजिमेंट ने एंगलो, नेपाल, युदि के दोरान, गोर्खा और अंग्रेजों की और से युद्रलाब उननीत वो शतापती की शुरुआत में कुमाओं रेजिमेंट ने इस इंडिया कंपनी के लिए सेवाई दी थी उत्रखन के पहारों की रानी कहे जाने वाले रानी खेत में कुमाओं रेजिमेंट का सेन्य मुख्याले है यहीं पर कुमाओं रेजिमेंट की जवानों को करी ट्रेनिंग लेकर तयार किया जाता है पहारों की बीच बने इस मुख्यले में कुमाओ रेजिमेंट की भरती में शामिल होने वाले लड़कों को सरहत की सुरक्षा की बारिक्या सिखाई जाती है यहां से ट्रेणिंग पूरी करने के बार जवान देश की कोनी कोने में अपनी सेमाई देते हैं कुमाओ रेजिमेंट में रंगरूटो की भरती उत्राखन के कुमाओ डिविजन से होती है वहीं हरुयाना, राजिस्थान और उत्रप्रदेश के मैदानी इलाकों से भी इसने सैनिक भरती किया जाते हैं इस रेजिमेंट के पास कई ऐसी उपलब्दिया हैं जो भारतिय सेना के नाम को बुलंडियों तक पहुचाती है आपको जान करता जुब होगा कि भारत को पहला परमविर विजेता देने वाली कुमाव रेजिमेंट ने ही भारत को तीम बार थल सेना देख्ष भी दे हैं 13 अपरेल 1984 का दिन आखिर कोई भारति कैसे बूल सकता है जब भारतिय सेना ने पाकिस्तानी सेना को मात देते हुए कश्मीर के सियाचिन की बरफिली पहाड़ी पर शान से तिरंगा फेराया था आपको बता दे कि सियाचिन गलेशियर दुनिया का सबसे उचा युद छेतर है फूर्थ कुमाव रेजिमेंट ने आपकिस्तानी दुश्मनों को ख़देर कर उस पर दुबारा से अपना कपचा किया कुमाव रेजिमेंट भारती सेना का एक चमकता सितार है मीजर सोमनाथ शर्मा भी इसी रेजिमेंट के एक सितार है जिनों ने इसका नाम इतियास के पन्नों पर दर्ज करा दिया मेजर जनरल अमनाज शर्मा के बेटे मेजर सोमनाज शर्मा ने कुमाव रेजिमेंट में 22 अक्टूबर 1942 को कमिशन प्राप्त किया था और रेजिमेंट में उनकी तेनात्की के कुछ सालों बाद ही जम्बू कश्मीर के बरगाव में पाकिस्तानी सैनिकों से लड़ते वे मेहली रेजिमेंट थी मिजर सोमनाज शर्मा ने पाकिस्तानी सैनिकों को बढ़गा में ही रोग दिया और अपने जान की प्रवान ना करते वे दुश्मन को मारते रहे इंडियन आर्मी की हर रेजिमेंट का एक अपना आधिकारिक युदनारा है और आधर्श वाक्या होता ठीक कुमाओ रेजिमेंट का भी अपना वाक्या है प्राकर्मो विजयते जिसका मतलब भाधुरी की विजय होती है वहीं इस रेजिमेंट के चार युदकोष है कालका माता की जै बजरंग बली की जै तादा किशन की जै और जै दुर्गा नागा कुमाओ रेजिमेंट की 1948 क सिंग के निद्रत में तेरा कुमाव रजीमेंट की चारली कांपनी ने चीनियों के दाथ खटे कर दिये मुझाच शतान सिंग को अपनी वीरता और शौरय के लिए मणनोपरांथ परम वीर्चक्र से समानित किया गया कुमाव रजीमेंट को अब तक दो परम वीर्चक्र, 13 महा पदक, 69 से जादा विशिष सिवा पदक और अर्जुन प्रोसकार से सम्मानित किया जा चुका है। कर दो दो किया जादा किया जादादा युका है।